जून 22 2023 एक ऐसा दिन है जो इतिहास में ज़बरदस्त दुर्घटना का दिन माना जाता है, माना जाएगा। और उसका कारण यह है कि उस दिन पाँच अरबपति विभिन्न देशों से आकर के एक पनडुब्बी के सहारे टाइटैनिक जो जहाज़ है, जो एक सौ साल पहले समुद्र के अंदर गिरा था, उसको देखने के लिए गए। यह घटना है जून 22 2023 का। और ये जो पनडुब्बी है, इस पनडुब्बी को आ, कई करोड़ों रुपयों से बनाया गया। बहुत एक्सपेंसिव पनडुब्बी है ये, टाइटैनिक पनडुब्बी कहा जाता है। और इसमें सिर्फ़ पाँच लोग ही सवार हो सकते थे। और अगर आप जानेंगे कि इसका टिकट, कि एक आदमी का टिकट उसके अंदर जा कर के उस जहाज़ को देखने का करीब दो करोड़ चौबीस लाख रुपए, दो करोड़ चौबीस लाख रुपए एक व्यक्ति का टिकट था। और इस प्रकार से पाँच अरब पतियों ने ये सोचा कि हम जा कर के वो जहाज़ टाइटैनिक जिसे हम कहते हैं, जो कि एक एक सौ साल पहले करीब समुद्र में गिर गया था, दो टुकड़े हो करके, उसको देखने के लिए वो गए। लेकिन नीचे जाते समय उनका संपर्क टूट गया। जो ऊपर, जो समुद्र के ऊपर जो लोग थे, साइंटिस्ट थे, उनसे संपर्क टूट गया। और कई दिनों के खोज के बाद ये पता पड़ा कि उसमें एक ज़बरदस्त एक्सप्लोजन हुआ और वो आग के गोले में तब्दील होकर के इधर उधर बिखर सा गया और वे पाँचों के पाँचों वहाँ पानी में दफन हो गए। बहुत दुख के, दुख भरी घटना है ये। पूरी दुनिया इसे न्यूज़ में देख रही थी, शायद आपने भी देखा होगा कि किस प्रकार से ये टाइटैनिक पनडुब्बी जो ये पाँच लोगों को नीचे लेकर के गई थी और अंत में एक मौत का कारण बन जाती है। अब सोचिए, इसमें बहुत दुख की बात यह है कि इसमें बहुत अमीर लोग थे, साइंटिस्ट थे, बड़े-बड़े लोग थे, इनका नाम बड़े-बड़े इंस्टीट्यूशन के साथ था, लेकिन सिर्फ क्षण भर में एक एक्सप्लोजन के साथ जो हुआ वो खत्म हो गए। बहुत दुख की बात है।
कहने का मतलब यह है कि क्या हम आधुनिक टेक्नोलॉजी पर पूर्ण विश्वास रख सकते हैं? ये प्रश्न है। आ, जा, वो जो जहाज़ था टाइटैनिक, करीब सौ साल पहले, उस समय भी लोगों ने सोचा कि ये जहाज़ कभी टूटेगा नहीं, लेकिन वो पहले ही वॉयेज में, पहले ही आ, यात्रा में वो जहाज़ के दो टुकड़े हो गए। और अब सौ साल के बाद एक चीज़ हम देखते हैं, जून 22 को 2023 को ये दुर्घटना घटी और इसमें पाँच बड़े-बड़े साइंटिस्ट और अरबपतियों की जान चली गई। कहने का मतलब कोई कई चीज़ें इसमें देखने की ज़रूरत है। एक तो ये है कि कभी-कभी क्या होता है, ज़्यादा पैसा होना जानलेवा भी हो सकता है। अगर मैं सोचता हूँ कि अगर वो उनके पास इतना पैसा नहीं होता तो नेचुरली वो स्वाभाविक रूप से नहीं जाते, लेकिन वो सोचा है कि इतना पैसा है, अच्छा है, देख के आते हैं, एक मनोरंजन होगा, दुनिया में नाम होगा, उसमें उसमें कोई बुराई नहीं है। लेकिन वो टेक्नोलॉजी जो मनुष्य बनाता है, हम उस पर पूर्ण विश्वास नहीं कर सकते। अब लीजिए ना, यही जो टाइटैनिक जो पनडुब्बी है वो बहुत आ, सालों से तैयार किया गया और नीचे जा कर के वो फूट गया, अंदर से एक्सप्लोजन हो गया। तो क्या हम उस पर विश्वास कर सकते हैं? नहीं, हम विश्वास कर सकते हैं कुछ हद तक, सीमित है उसका, लेकिन हम पूर्ण विश्वास कभी भी नहीं कर सकते। और इसी को लेकर के मैं आपको एक आत्मिक एप्लीकेशन, आत्मिक बात की ओर मैं ले जाना माँगता हूँ कि जब हम इस दुनिया में रहते हैं तो हमें ये देखना है कि मेरा विश्वास कहाँ पर है, कहाँ पर मेरा विश्वास टिका है, कहाँ पर मुझे इस जीवन मिलेगा, कहाँ पर मेरे जीवन का जो मूल आधार है वो मिलेगा। क्या धन संपत्ति पर? ये तो हो ही नहीं सकता। क्या किसी बड़े औहदे पर? ये भी नहीं हो सकता, क्योंकि कभी ना कभी ये चीजें नष्ट होने वाली हैं। तो हम किस पर भरोसा रख सकते हैं? इन पाँच व्यक्तियों ने इतना करोड़ों करोड़ों रुपया दे करके अपने जान खतरे में डाल दी। हम्म, पैसा था, रौब था, अच्छा है, अगर पैसा अच्छे जगह से इस्तेमाल होता है, अच्छी जगह में इस्तेमाल होता है तो बहुत खुशी की बात है। और भैया उनका पैसा था, वो जो चाहे वो करें, लेकिन पैसा होना, धन संपत्ति ही जीवन का आधार नहीं है। और बाइबल इसको बड़े स्पष्ट रूप से कहती है कि हमारा विश्वास किन चीजों पर होना चाहिए।
जो हमें जीवन दे सकता है। मौत नहीं, दुख नहीं, दर्द नहीं, पेन नहीं, जीवन, और वो भी अनंत जीवन। मैं आपके लिए कुछ पदों को पढ़ूँगा ताकि मैं जो बात बोल रहा हूँ उसको आप पूरी रीति से समझ सकें। पहले मैं आपके लिए पढ़ूँगा दूसरा कुरिन्थियों आठवां अध्याय, दूसरा कुरिन्थियों उसका आठवां अध्याय और उसका नौ पद। यहां इस प्रकार से लिखा हुआ है, आ, तुम हमारे प्रभु यीशु मसीह का अनुग्रह जानते हो कि वो धनी होकर भी तुम्हारे लिए कंगाल बन गया, ताकि उसके कंगाल हो जाने से तुम क्या हो जाओ, धनी हो जाओ। देखिए, अब धनवान होना कोई बुरी बात नहीं है भाई। अगर परमेश्वर आपको <laughs> धन संपत्ति देता है तो जरूर बड़ी आशीष वाली बात है, खुशी की बात है। बस ये ध्यान रहे कि हम उस धन संपत्ति को अच्छे कामों में इस्तेमाल करें, अपने लिए इस्तेमाल करें, दूसरों, दूसरों के काम के लिए, दूसरों को आशीष के लिए इस्तेमाल करें, है ना। ये हम जरूर करें। लेकिन अगर हम अपने स्वार्थ के लिए ये काम करते हैं तो थोड़ा सा आ, मुश्किल वाली बात होती है। खैर, अब प्रभु यीशु मसीह ने क्या किया? वो खुद धनी था, लेकिन वो हमारे लिए कंगाल बना। क्यों कंगाल बना? ताकि हम आत्मिक रीति से धनी हो जाए, आत्मिक रीति से अनंत जीवन के सहभागी हो जाएं, हमारा अनंत जीवन हमारा हो जाए, है ना। तो ये बात बहुत इंटरेस्टिंग पाई, पाई, जा, पाई जाती है। चलो हम इसी का दूसरा एक और भाग देखते हैं, दूसरा कुरिन्थियों का चार अध्याय और अठारह पद। दूसरा कुरिन्थियों उसका चार अध्याय और उसका अठारह पद। अब यहां पर देखी वस्तुओं के बारे में है और अनदेखी वस्तुओं के बारे में है। हमारा विश्वास कहां पर है? चलिए मैं पढ़ लेता हूं पहले। यहां पर इस प्रकार से लिखा हुआ है, और हम तो देखी हुई वस्तुओं को नहीं परंतु अनदेखी वस्तुओं को देखते रहते हैं, क्योंकि देखी हुई वस्तुएं थोड़े ही दिन की हैं, परंतु अनदेखी वस्तुएं सदा की बनी रहती है। अब देखिए, चाहे ये पांच साइंटिस्ट हो, बड़े अरबपति जिन्होंने अपनी जान गंवा दी, और हम हम सब जो मानव जाति है, यूजुअली क्या होता है जनरली कि हम देखी हुई वस्तुओं पर ज़्यादा अपना विश्वास करते हैं। हाँ, देखी हुई वस्तुएँ हम उसको ज़्यादा मान्यता देते हैं, उस पर विश्वास करते हैं। देखी हुई वस्तुएँ हम सोचते हैं कि यार ये बहुत अच्छा है, स्ट्रांग है, बहुत अच्छा बना हुआ है और ये हमारे काम का है, इसमें कोई शक की बात नहीं। लेकिन अगर हम कहें कि पूर्ण विश्वास है तो वो शायद ज़्यादा बात यहाँ पर हो जाएगी। तो यहाँ पर लिखा हुआ है, पौलुस लिखता है, हम देखी हुई वस्तु पर विश्वास नहीं करते, क्योंकि देखी हुई वस्तु कब कितने दिन की है? थोड़े दिन की है, हैं? वो थोड़े दिन की है। और अनदेखी वस्तुएँ कब की है? अनंत काल के लिए। तो आप मुझे ये बताइए, आप कौन सी वस्तुओं पर ज्यादा ध्यान देंगे, देखी हुई वस्तुओं पर या अनदेखी वस्तुओं पर? अब मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि हम देखी हुई वस्तुओं पर बिल्कुल विश्वास ना करें, नहीं, बिल्कुल करें उस पर, लेकिन ये कहें कि बस इसके अलावा और कुछ नहीं है, तो शायद वो <laughs> उतनी बुद्धमत बुद्धिमत्ता वाली बात नहीं होगी। हम टेक्नोलॉजी, साइंस और हमारी बनाई हुई चीज़ें जो हम आ, रखते हैं, बनाते हैं, उसको इस्तेमाल करते हैं, अब कभी-कभी एक्सीडेंट हो जाते हैं। कई बार क्या हुआ, अभी आ, कुछ महीने पहले बड़ा ज़बरदस्त एक्सीडेंट हुआ उड़ीसा में, आप जानते हैं उसके बारे में, कई सौ लोगों ने जान गंवाई। जब लोग रॉकेट भेजते हैं आसमान में तो वो रॉकेट भी फेल हो जाता है। क्या हम टेक्नोलॉजी पर भी पूर्ण विश्वास रख सकते हैं? बिल्कुल भी नहीं। अब यहाँ पर पाँच लोगों ने एक ऐसे पनडुब्बी में गए जो जहाँ तक साइंटिस्ट की जो बात है देखने में ठीक था, आ, सब कुछ ठीक काम कर रहा था, पूरा विश्वास था कि भाई ये हमको नीचे ले जा करके हमें वो जहाज दिखाएगा जो डूबा हुआ था और वापस आ जाएँगे, लेकिन वो वापस नहीं आ पाए। तो बाइबल कितना कितनी सत्य बात बताती है कि हम अनदेखी, अब अनदेखी वस्तुएँ क्या है? हमारा अनदेखी वस्तुएँ हैं परमेश्वर का वचन, परमेश्वर जो आत्मा है वो अनदेखी, हमने आँखों से तो नहीं देखा, लेकिन उस अनदेखी व्यक्तित्व को जिसने पूरी सृष्टि की रचना की, आपकी रचना की और हमारे उद्धार का कारण बनता है, ये सब अनदेखी वस्तुएँ हैं, उस पर अनंत विश्वास है। परमेश्वर का वचन जो कभी टलता नहीं, अनंत जीवन देता है, ये सब परमेश्वर अपने वचन के द्वारा हमें बताता है। तो ये हमारा जो विश्वास है, एक अटूट विश्वास पूर्ण रीति से उन चीजों पर होना चाहिए जो परमेश्वर से संबंध रखता है। अब जैसे उदाहरण के रूप में विश्वास के बारे में बात करते हैं ना, इब्रानियों उसका ग्यारहवां अध्याय, इब्रानियों की पत्री और उसका ग्यारहवां अध्याय पहले पद में क्या लिखा हुआ है विश्वास के बारे में, आप जानते हैं। अब विश्वास आशा की हुई वस्तुओं का निश्चय और अनदेखी वस्तुओं का क्या है, प्रमाण है, है? और जिसके विषय में पूर्वजों की अच्छी गवाही भी है। पूरा यदि आप पढ़ें इब्रानियों की पत्री उसका ग्यारहवां अध्याय, तो पूरा विश्वास के बारे में कितने लोग विश्वास से आगे बढ़े, जीवित विश्वास से आगे बढ़े, जीवित विश्वास से अपना जीवन जिया और प्रभु के साथ मिल गए। तो मेरा जो प्रश्न आपके साथ मैं यहाँ पर रखना माँगता हूँ इन सब चीजों से कि देखिए, पैसा, संपत्ति, धन, ये सब जरूरी है, इसमें कोई शक की बात नहीं है। हमारे लिए जीने का एक सहारा होता है। जब हम इस दुनिया में रहते हैं तो हमें घर चाहिए, धन चाहिए, संपत्ति चाहिए, निर्वाह के लिए कपड़ा खरीदना है, खाना खाना है और भी दूसरे चीजें हैं जो हमें चाहिए होता है, तो इसके लिए धन जरूरी है। लेकिन कभी-कभी जब हमारे पास बहुत धन आता है, बहुत संपत्ति होती है, तो कभी-कभी स्वार्थपना आ सकता है और हम उसको गलत रीति से इस्तेमाल कर सकते हैं। हम हम सोचते हैं ये धन हमें पूर्ण रीति से संतुष्ट करेगा, हम्म, हमारी जिज्ञासा को पूरी करेगा, और इस प्रकार से हम तरह-तरह के चीजें करते हैं ताकि हमें पूरी संतुष्टता मिल सके। और फिर कहीं एक्सीडेंट हो जाता है, जैसे अभी आपने यहाँ पर देखा। बहुत दुख के साथ कहना पड़ता है कि इतने अच्छे प्रॉब्ली लोग होंगे जिन्होंने बड़े आ, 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 कठिन परिश्रम के साथ आ, पैसे कमाए होंगे और फिर दो करोड़ चार लाख चार लाख जो है आ, पैसा एक टिकट लेकर के उसमें गए होंगे। कितना विश्वास हुआ होगा उनको, अब हम जा रहे हैं, सबको उन्होंने बाय बाय किया होगा, फिर मिलेंगे, है ना, और इस विश्वास से वो नीचे गए। लेकिन क्या हुआ, वो नीचे जा करके कुछ टेक्नोलॉजी में गड़बड़ी आ गई और एक प्रकार से ज़बरदस्त धमाका हुआ और उस धमाके में वे सब के सब नीचे मर गए, है ना, वो कभी ऊपर नहीं आए। आ, ये बहुत दुख वाली बात है। बड़े दुख के साथ मैं ये साथ आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। ये पूरी दुनिया में आ, इसके बारे में न्यूज़ फैला था। तो अब हम बाइबल के जो वचन है उसके अनुसार देखें कि हम जो संपत्ति है, जो चीज़ें हैं, जो आज है कल नहीं है, इस प्रकार की चीज़ों पर हम अपना पूर्ण विश्वास न करें। हम उन चीज़ों पर पूर्ण विश्वास करें जो परमेश्वर से संबंधित है, अर्थात उसका वचन, पूर्ण विश्वास, उसके वचन पर हम पूर्ण विश्वास करें, प्रभु यीशु मसीह पर हम पूर्ण विश्वास करें, पवित्र आत्मा पर हम पूर्ण विश्वास करें, परमेश्वर पिता पर हम पूर्ण विश्वास करें, क्योंकि ये पूर्ण विश्वास करने के योग्य है, क्योंकि ये हमें मौत नहीं जीवन देगा। ये गारंटी है, ये गारंटी है, ये हमें जीवन देगा जब हम उस वचन को ग्रहण करें, परमेश्वर के वचन को, बाइबल को, पवित्र वचन को देखें, पढ़ें, मनन करें, प्रभु यीशु मसीह को अपना प्रभु करके ग्रहण करें, पवित्र आत्मा की अगुवाई में चलें, तो हमारा जीवन कैसा रहेगा? अच्छा जीवन रहेगा, परमेश्वर को भावता हुआ जीवन मिलेगा। अब उसमें उससे मैं नहीं बोल रहा हूं कि कठिनाइयां नहीं आएंगी, आएंगी कठिनाइयां तो जीवन में आती रहती है, लेकिन इस प्रकार का धमाका, इस प्रकार का एक्सीडेंट, इस प्रकार की मौत कभी नहीं होगी, क्योंकि हम जीवते परमेश्वर पर पूर्ण रीति से विश्वास करते हैं। क्योंकि यहां पर इसीलिए लिखा हुआ है, जैसे मैंने अभी आपके सामने पढ़ा दूसरा कुरिन्थियों चार अठारह में, कि हम देखी हुई वस्तुओं पर विश्वास नहीं करते। हम्म ठीक है, देखी हुई वस्तुएं अपनी जगह पर सही है और हम कुछ कुछ हद तक तो हम करते हैं देखी हुई वस्तुओं पर, लेकिन हम पूर्ण विश्वास उसमें नहीं कर सकते हैं। टेक्नोलॉजी बहुत अच्छी बात है। अभी जो मैं आपके सामने माइक लगा के बैठा हूं, कंप्यूटर जो मेरे सामने है, ये क्या है? ये टेक्नोलॉजी है और इसके द्वारा मैं आप तक परमेश्वर का वचन यूट्यूब के द्वारा पहुंचाता हूं। ये टेक्नोलॉजी, लेकिन इस पर हम पूर्ण विश्वास नहीं रख सकते हैं। ये अच्छी बात है, आ, हम इस्तेमाल करें प्रभु की महिमा के लिए तो अच्छी बात है। हमारा पूर्ण विश्वास उस अनदेखी वस्तुओं पर हो जो कभी खत्म होने वाला नहीं है, कभी हमें मौत नहीं देगा, बल्कि जीवन और अनंत जीवन देगा। जी हाँ, ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये परमेश्वर का वचन बाइबल, इसमें हम पढ़ते हैं, जैसा मैंने अभी आपके सामने पढ़ा। तो हम क्या शिक्षा लें? टाइटैनिक पनडुब्बी की जो दुर्घटना हुई, जून उसका जो डेट है 22 2023 में, ये बहुत दुखदाई न्यूज़ है और हमें बड़ा दुख लगता है इसको बताने में, लेकिन ये ये फैक्ट है, ये सत्य है कि ऐसा हुआ। तो इससे हम कुछ सीख सकते हैं कि हम अपने धन संपत्ति को पहले अच्छे कामों में लगाएँ, सकारात्मक चीजों में जो पैसे दिए हैं परमेश्वर ने उसको लगाएँ, अपनी बुद्धि का सही इस्तेमाल करें और जीवते परमेश्वर पर पूर्ण विश्वास करें। तब तो बात बनती, तब हमारी जीवन की जो नैया है ना, आ, वो बिल्कुल सफलतापूर्वक हमारे इस पृथ्वी के जीवन को पार करेगी। क्योंकि हमारा खेवैया कौन है, हमारा नाव का चलाने वाला कैप्टन कौन है, वो है हमारा प्रभु यीशु मसीह और पवित्र आत्मा और परमेश्वर पिता जो त्रि एक परमेश्वर है। ये हमें हमारे जीवन में आगे बढ़ाता चला जाता है। तो मेरे प्रियो, आइए हम इस न्यूज से, इस दुखद समाचार से सीखें अपने जीवन में कि हम अपना संपूर्ण जीवन, हमारा पूरा विश्वास परमेश्वर के वचन पर, परमेश्वर की आत्मा पर, प्रभु यीशु मसीह पर, परमेश्वर पिता पर अटूट रूप से बना रहे, क्योंकि वही हमारे जीवन की नैया को पार लगा सकते हैं। और इस वचन को आप जरूर दूसरों के साथ शेयर करिए ताकि दूसरे भी इस वचन को सुनने के द्वारा आशीषित हों। परमेश्वर आपकी इन बातों में अगुवाई करे।